हेलो फ्रेंड्स, गर्मियाँ हैं आजकल तो गर्मी में कुछ ठंडा ठंडा पीने के लिए मिल जाए तो इससे अच्छी और क्या बात है। तो मैं आज आपको बनाना बताऊंगी तरबूज से दो तरीके से शेक बनाना बताऊंगी मैं। जो लोग जैसे पसंद करते हैं, कोई दूध के साथ करता है, कोई दूध के बिना, तो आप ऐसे बना सकते हैं। तो मैंने तरबूज ले लिया है, इसकी थोड़ी स्लाइस कट कर ली है, छिलका हटा दिया था इसका। और अब इसको हम बीज के साथ ही डाल देंगे मिक्सर ग्राइंडर में। तो ये बहुत ही अच्छे टेस्टी और हेल्दी बनकर तैयार होते हैं जूस। और गर्मी का मौसम है तो इनको आप ज़रूर से पिएँ, बच्चों को बड़ों को सबको पिलाएं। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये देखिए डाल देंगे इनको हम जार में, और ज़रूरत के हिसाब से जितना आपको ठंडा पसंद हो उस हिसाब से आप इसमें बर्फ़ ऐड कर लें और पानी डाल दें थोड़ा सा, और बस तैयार हो जाएगा हमारा तरबूज का जूस। और इसमें थोड़े से हम डाल देंगे चीनी। आप देख लें तरबूज जितना मीठा हो उस हिसाब से मीठा ऐड कर लें, कम ज़्यादा आपको जितना मीठा पसंद हो। मैं इसमें एक चीनी डालूँगी बस, चम्मच, एक चम्मच चीनी, और बस तैयार हो गया हमारा जूस। तो अब इसको ऐसे छान लेंगे, जो इसके बीज वगैरह हैं वो सब रह जाएंगे इसमें, और जो हमारा जूस है वो नीचे निकल जाएगा। तो ऐसे आप बिना बीज निकाले आसानी से तरबूज का जूस बना सकते हैं। और बस इसको कर दें अब सर्व। बच्चे और बड़े इसको बड़े मन से पिएंगे और तरोताज़गी से भर जाएंगे। तो मैं बताती हूँ आपको दूसरे तरीके से कैसे बनाते हैं तरबूज का जूस। तो देखिएगा ज़रूर वीडियो को लास्ट तक। ये मैंने बनाया है दूध डालकर तरबूज का शेक। तो देखते हैं अब इसको कैसे बनाया है मैंने। ये मैंने तरबूज लिया था, उसके छिलके हटा लिए हैं और उनमें जो बीज थे उन बीज को हम निकाल लेंगे। ये सारे बीज हम निकाल के अलग हटा देंगे और फिर उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे अपना ठंडा दूध। आपको जैसा भी जितना ठंडा रखना हो उतना ठंडा दूध और आइस इसमें आप ऐड कर लें। तो ये देखिए अब इसमें हम डाल देंगे मिक्सर जार में इसको, और फिर उसमें डाल देंगे हम ठंडा दूध, और उसके बाद थोड़े से हम इसमें डाल देंगे चीनी। आप देख लें जितना मीठा पसंद हो और उस हिसाब से डाल लें। अगर तरबूज आपका ज़्यादा मीठा है तो आप चाहे ना भी ऐड करें उसमें चीनी, वो आपकी चॉइस है। और जितना ठंडा पसंद हो उस हिसाब से कर दे इसमें बर्फ़ के टुकड़े ऐड। तो तैयार है हमारा तरबूज का शेक। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी, अगर आपके लिए यूज़फुल रही है तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स को शेयर करें, और जिन्होंने मेरे चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब, वो सब्सक्राइब भी कर लें। और ऐसी नई नई रेसिपी देखते रहिएगा Geeta Ki Rasoi में। Thanks for watching.